कि दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगा हूं अगर आपको शरीर का कोई बे अंग जहां जॉइंस में है मने जोड़ में दर्द देरा जिसको आप संधी बात कहते हैं गुर्गे दुफना कमर दुफना आप गोमुत्र पी लीजे 15 से 20 दिन में जोड़ों का सब दर्द प्रिक कर देए जिनको संधास नहीं आती खुलकर नहीं आती पोट साफ नहीं होता बहुत ज्यादा मल बद्विता है उनको मेरी विंती है कि गोमुत्र पी लीजे एक हफ़ते में ही पोट बिल्खुल साफ कर देए इस गोमुत्र का उप्योग करके मैंने अब तक 48 बीमारियों का इलाज किया और अधुद परणाम इसके है और ये 48 बीमारियां अक्सर हमें होती सर्दी है खासी है जुकाम है बुखार है सबकी और गोमुत्र है कितना भी तेज बुखार आ पुर्श DAY बस इसमें सावधनी एक ही रखनी हैं कि गाय का मूत्र माने देशी गाय का जर्सी उर देशी का करने संस्थय जर्शी गायिके पीट पर खांदा नहीं होता तो वह सफाप होता है और देशी गाय में बच्षिया का वह अच्षडी का जो कभी मा नहीं बनी है तो वो सबसे अच्छा हरेद बीमारी और बच्छिडी है और काले रंकी है तो सर्वोक्तम काले रंकी बच्छिडी अगर है उसका मूत्र कैंसर जैसी बीमारी को ठीक करने की तांक रखता है हो पाले का एंसर आहार्नली का मूत्र और उपट का कैंसर ये तीन त्रों में मैं ने उपियोक करके दिखा है काली बच्छीका मूत्र अध्वच परिनायुअ आप कभी के कैंसर में खाली फजतर से और पर पॉत्र के साथ एक छोटी सी और के कंसर में वह वह हड़क रस अवर मेंना ताजा उसका रस सुबस्टोस भाग 5 थैना एक तास्माना तर आपने हड़क का रस दे। जैघो तो दिन में चार पांच में जहें तो गले का कैंसर आहर नली का कैंसर शका केंसर बहुत अच्छे पड़ना बहुत ही अच्छे और इसलिए अमेरिका की सरकार में वो मुत्र पर पेटेंट करा लिया उनको ये मालूम हो गया और अमेरिका की सरकार में हड़क पे भी पेटेंट करा लिया क्योंकि वो कैंसर में उप्योग हो रही है तो हमारे आईर्वेच चिकित्सा के अनुसार जिनद्गी की खराप कोई बीमारी खराप रोग है आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है या तो स्वेमपाधधर, नहीं तो स्वेमपाधधर के नजदीक का जो इलाखा है इसी में आपके सभी रोगों के इलाज हो सकते हैं एक भी रोग ऐसा नहीं है जिसके लिए आपको कहीं बाहर जाना पड़ा अब थोड़ा और आगे बढ़ता हूं इसी गोमुत्र से आप मूडव्याद बवासीर और भगंदर तीन रोग को छिट कर सकते हैं जिनको मूडव्याद है बवासीर है भगंदर है वो रोग जादा कब गोमुत्र भी है और उसके एक तास के बाद केले में कपूर रखके खाएं केला है पका हुआ केला उसको काटें और थोड़ा करपूर उसमें रखके केले को खाएं साथ दिन अगर केला और कपूर खा लिय तो आपकी बवासीर खूनी हो या बिना खूनी ठीक कर देगा 15-17 दिन अगर खालिया तो मूडव्याद और भगंदर भी ठीक कर देगा लिगन गोमुत्र के साथ ऐसे ही आपके शरीर में रख्ट की कमी आती हो रख्ट तल्पता हो जाती हो तो भी गोमुत्र आप अगर जिन में खासी ठीक हो जाती है ऐसा कोई रोग नहीं है जो गोमुत्र से ठीक ना हो इसलिए चरक शहता में चरक रिशी में बागबठ सहता में बागबठ रिशी ने गाय मुत्र को ब्रह्मानदी की सबसे अच्छी आउशवी कहा इस तो है कि अलिए को आप इसका इस्ते मुलब करें गाय है 40 गाओं में देशी गाय है मैंने देक व में गूं के लोगों के पास बेशी गाय आपके पास अगर ठोडी भी केहरई एक हरिद लीजिये घर के सामने रख लीजिये जर्टे सामने जगह नहीं है तो इसका मूत्र आपको शबी करूप में काम आएगा और दूट दी काम आएगा दूट बचेहाई गाओ जही स्थेंगा, तूट भी बनेगा, सब कुछ इम्हाइगा मेरे अपने गाओं में जहां मेरा जन्मिस्थान है इतर ब्रदेश में अलीगे गाएगा मुंत्र ग्रदीडना डिकता और काई काई दूग 15 घॉत है भूत से महना मूत्र तक है क्योंकि मेरे गाउंस धो मूत्र बनाने का यह की चलता ही है कि तो हमारे राव में कि सी ही भी गाय थो मूत्र रहे कखरीदने के लिए कठ ब्षानच करते हैं जो कि बहुत सारी इसथालों पर बिखती आयरुवेजद्टि के में अभी गोमूत्र ची बनाने का लाइसन्स देना नवे शुरू कर दिया है कि सिता करते है्ग अगर आप गाये पालते हैं देशी गाए और वो दूद ना भी दे तो भी उसका मूत्र बेचकर आप साल में दो लाख रुपई की आवंदनी कर सकते हैं एक गाए से एक गाए का एक साल का मूत रिकठा करें तो दो लाख रुपई की आवशक उससे बनती और बाजार में आसानी से दिखती इसलिए मेरी सब को विंती है कि गाए पाली एक दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिर लाइप कमेंट और शेयर करें और हमारा Android एप डाउनलोड करना ना भूलें